अगर आप भी रोज़ के नाश्ते में रोटी और सब्ज़ी खा खा के हो गए हैं बोर और खाना है कुछ हेल्दी चटपटा और बिना तेल का नाश्ता, तो आज मैं सूजी से बने नाश्ते की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। यह जितना बनाने में आसान है उतना ही खाने में हेल्दी और चटपटा होता है। तो देर किस बात की, रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर रेसिपी ज़रा सा भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर, चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले एक बॉल लेंगे और यहाँ पे मैंने एक छोटे साइज़ बारीक प्याज को काट के ले लिया है और एक चम्मच बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और एक गाजर को बारीक काट लिया है। यहाँ पे दो चम्मच बारीक काट के पत्ता गोभी ले लिया है। यहाँ पे जो सब्ज़ी आपको पसंद हो ले सकते हो, जैसे बीन हुआ, और जितना सब्ज़ी ऐड करना चाहो कर सकते हो, और जो सब्ज़ी ना पसंद हो स्किप भी कर सकते हो। सारे सब्ज़ी को यहाँ बाउल में डाल देंगे और यहाँ पे एक छोटा टमाटर को बारीक काट के ऐड करेंगे और तीन से चार हरी मिर्च को बारीक काट लिया है। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। और सारे सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पे हाफ कप दही ले लेंगे। दही अगर खट्टी भी हो तो चलेगी, आपके पास जो दही हो ले लेना। डाल के दही को सारी सब्ज़ी में मिक्स कर देंगे। अब टेस्ट के अनुसार नमक डालना और इसको भी मिक्स कर देना है। अब यहाँ पे आधी छोटी चम्मच अदरक का पेस्ट डालेंगे। अगर आपके पास पेस्ट ना हो तो आधी छोटी चम्मच बारीक काट के अदरक डाल देना। अदरक डालने से हमारे नाश्ते में फ्लेवर अच्छा आता है। सारे को मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पे एक कप सूजी लेंगे। यहाँ पे मैंने बारीक वाला सूजी लिया है। अगर आपके पास मोटे रहें तो वो भी ले सकते हो। और यहाँ पे मैंने कप से नापा है, आ, एक कप सूजी और हाफ कप दही, ये रेशियो याद रखना। और सूजी डाल के पहले इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद पानी लेंगे। अब पानी एक दफ़ा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है। इसका बैटर बीच का तैयार करना है, न ज़्यादा गाढ़ा न ज़्यादा पतला, बीच का रहना चाहिए। तो देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इस तरह का घोल लिया मैंने। यहाँ पे मैंने एक कप पानी लिया था, देखिए इतना बचा। अब इसको क्या करना, अच्छे से घोलने के बाद इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए रेस्ट दे देंगे कि ये सूजी थोड़ा फूल जाएगा। तो देखिए पाँच मिनट हो गया, अब कवर हटाएंगे और ये देखिए सूजी अच्छे से फूल चुका है और थोड़ा सा बैटर हमारा गाढ़ा हो गया है। इस तरह का गाढ़ा रहना चाहिए। अब यहाँ पे कुछ मसाले ऐड कर लेना, ज़्यादा कुछ नहीं। यहाँ पे मैं एक चम्मच मैगी मसाला डाल रही हूँ। आप चाहो तो यहाँ पे हल्दी पाउडर या यहाँ पे चाट मसाला या यहाँ पे ब्लैक पेपर भी डाल सकते हो। ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल देना और अच्छे से मिक्स कर देना। अब यहाँ पे थोड़ा सा इनो लेंगे, ज़्यादा नहीं, एक चौथाई चम्मच, पूरा एकदम मत डालना। और इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल देंगे इसको एक्टिव करने के लिए। आप मीनो के जगह पे खाने वाले जो सोडा होता है वो भी डाल सकते हो, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा डालना। फिर अच्छे से मिक्स कर देना। और अब चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पे पैन चढ़ा दिया और ज़्यादा नहीं, यहाँ पे देखिए दो बूंद ऑयल डाला जितना में ये पैन अच्छे से ग्रीस हो जाए। आज हेल्दी नाश्ता बना रहे हैं इसलिए ज़्यादा ऑयल नहीं। और थोड़ा सा यहाँ पे वाइट वाला तिल डालना और थोड़ा सा सरसों और थोड़ा सा ब्लैक तिल और थोड़ा सा ज़ीरा डाल देना।
इससे हमारा नाश्ता देखने में अच्छा लगेगा और टेस्ट भी इससे बढ़ जाता है और ज़्यादा चटकाना नहीं है यहाँ पे, यानी कि जला देना। अब यहाँ पे क्या करना, हमारे नाश्ते को एक उठाना, एक चम्मच से एक चम्मच भर के छोटे वाले चम्मच से डाल देना। पैन में जितना आ सके आपको डाल देना, आप तावा पे भी इसको बना सकते हो। देखिए यहाँ पे मैंने तीन नाश्ते को एक दफ़ा तैयार किया था, इतना मेरे पैन में आ गया था। एक चम्मच डाला, बस थोड़ा सा और डालना, ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा और तीनों पे डाल देना है। और देखिए इस तरह अगर आपका फैल जाए तो किनारे किनारे इस तरह इस तरह समेट लेना। अगर इधर उधर हो जाए, क्योंकि शेप इसका परफेक्ट आपको लाना है तो गोल इस तरह कर लेना, फिर इसको कवर कर देना। ज़्यादा देर के लिए नहीं कवर करना, सिर्फ आधा मिनट के लिए। देखिए आधा मिनट बाद मैंने कवर हटाया है, देखिए एक साइड अच्छे से ये पक गया है नीचे और ऊपर भी हल्का सा सूख गया है, तो इसको केयरफुली पलट देना। देखिए इसी तरह पलटना बहुत ईजिली ये बन के तैयार हो जाता है। देखिए इसी तरह मैंने पलट दिया है। अब क्या करना, फिर इसको कवर कर देना, फिर आधा मिनट के लिए कवर करना, ज़्यादा देर के लिए नहीं, मीडियम टू लो आंच रखना, इस बात का ध्यान रखना। और यहाँ पे देखिए ये आधा मिनट फिर मैंने कवर हटाया, एक एक बूंद और ऊपर से ऑयल डाल देना, ज़्यादा नहीं डालना है दोस्तों। इसी तरह मीडियम टू लो आंच पे उलट पुलट करते जाना है और ये इसमें प्यारा सा कलर आने लगेगा और ये क्रिस्पी फ्राई हो जाता है दोस्तों, क्योंकि ये सूजी से बना है, ऊपर नीचे क्रिस्पी रहता है। तो देखिए इसी तरह उलट पुलट करते हुए बना लेना है। ये नाश्ता बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तीन से चार मिनट में एक बार में तीन नाश्ता रेडी हो जाता है दोस्तों और झटपट बन के तैयार हो जाता है बिल्कुल घर के मौजूद सामानों से। तो देखिए इसी तरह उलट पुलट करते हुए दोनों तरफ अच्छे से क्रिस्पी बन के तैयार हो गया है और हेल्दी भी रहता है और चटपटा भी रहता है। तो इससे आप सुबह की ब्रेकफास्ट हो या बच्चों का लंच बॉक्स हो, बिना झंझट के झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। देखिए आप देख सकते हैं ऊपर नीचे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होते हैं क्योंकि सूजी से बने हैं और अंदर बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं और फ्लफी बन के तैयार होते हैं क्योंकि इसमें दही दिया था दोस्तों। तो I hope आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी।